Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Last video में हमने स्टार्ट किया था Locomotion and Movement चैप्टर, जिसमें हमने उस video में डिस्कस कर लिया था टाइप ऑफ मूवमेंट्स कौन सी होती है ह्यूमन बीइंग में या कोई भी एनिमल में, कितने टाइप की मूवमेंट होती है। तो मेन जो लोकोमोशन है या मूवमेंट है इन ह्यूमन में, वो डिपेंड करती है मूवमेंट ऑफ मसल फाइबर्स कि मसल फाइबर्स या मस्कुलर मूवमेंट ही हेल्प करती है ह्यूमन बीइंग को एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ले जाने तक। तो आज हम पढ़ेंगे पहले तो मसल, मसल का क्या स्ट्रक्चर है, किसकी वजह से ये कॉन्ट्रैक्शन होती है या रिलैक्सेशन होती है किसी भी मसल्स की, जिसकी वजह से मूवमेंट होती है बॉडी में। तो सबसे पहले हम करेंगे मसल। जो ह्यूमन मसल है वो कॉन्स्टिट्यूट करता है forty to five fifty percent जो वेट होता है ह्यूमन का, ह्यूमन का उसमें forty to fifty percent human muscle का ही वेट होता है। अब तीन टाइप की मसल्स होती हैं, स्केलेटन, स्ट्रिप्टेड, स्टीरेटेड। सेकंड है जैसे smooth, unstriated and non striated. Third one is cardiac muscle. ये तीनों मसल्स हैं। ये मैंने आपको जब हम टिश्यू इन एनिमल डिस्कस किया था उसमें मैंने आपको ये तीनों का डिफरेंस करवा दिया था। अगर आपने ये video नहीं देखी है तो अब मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप इन तीनों में क्या डिफरेंस है मेन मेन आप देख सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले detail structure of skeleton muscle. उससे पहले हम करेंगे कि जो Skeleton Muscle है वो कंसिस्ट है या किससे बनी है, मसल फाइबर से, जिसे हम मसल सेल्स भी कह सकते हैं। अब जो मसल सेल है वो मल्टी न्यूक्लिएट होगा। ये आपने याद रखना है कि जो Skeleton Muscle है वो मल्टी न्यूक्लिएट होता है। इसकी जो शेप होती है वो सिलेंड्रिकल होती है, light and dark band present होते हैं। ये सारा कुछ आप डिफरेंस में देख सकते हो। जो Skeleton Muscle है उसकी सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन को हम कहेंगे सार्कोलेमा। एंड सार्कोलेमा वो इनवेजिनेटेड हो जाती है, मीन्स फोल्ड हो जाती है to form a T tubule, कि टी की शेप में एक ट्यूब बनाती है जिसे हम कहते हैं ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल। ये मैं आपको फिगर में आगे बताती हूँ। नेक्स्ट है सार्कोप्लाज्मा। जो साइटोप्लाज्म होगा मसल्स का उसे सार्कोप्लाज्म कहेंगे। जो माइटोकॉन्ड्रिया उसे हम सैक्रोसोम कहेंगे। एंड जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम उसे हम कहते हैं सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंड जो मसल फाइबर है, मीन्स मसल जो सेल है वो आगे मायोफिब्रिल से बना है, मायोफिब्रिल्स। तो आप इस डायग्राम में जैसे देख सकते हो कि ये ह्यूमन में की बाजू दिखाई गई उसमें मसल है, तो मसल आगे मसल फाइबर से बना है, जैसे ये पूरा मसल फाइबर है। उस मसल फाइबर्स में एक हम मायोफिब्रिल निकाल लेते हैं। जैसे ये पूरा मसल फाइबर है, मसल फाइबर्स किससे आगे बना है, मायोफिब्रिल्स। बहुत सारी मायोफिब्रिल्स मिलके मसल सेल बनाती है। मसल सेल्स ये मसल है सारे। तो आप देख सकते हो इसमें डार्क डार्क बैंड प्रेजेंट है और लाइट बैंड प्रेजेंट। ये आपको मैं आप ये बताती हूँ क्या। सबसे पहले आपने याद रखना है जो मायोफिब्रिल है वो डार्क बैंड से बना है and light band. Dark band को हम कहेंगे A band and light band को हम कहेंगे आई बैंड। डार्क बैंड को हम अनदर नेम क्या है, anisotropic band and light band means I band का नाम है आइसोट्रॉपिक बैंड। अब आपने क्या याद रखना है, जैसे डार्क बैंड प्रेजेंट है, डार्क बैंड प्रेजेंट है उसके बीच में एक जोन प्रेजेंट होता है जिसे हम कहते हैं एच जोन। थोड़ा सा कम डार्क होगा, जैसे इस फिगर में दिखाया गया, जैसे ये डार्क बैंड प्रेजेंट है ए और ये दूसरा ए, इसके बीच में ये वाला पोर्शन जो लाइट मैंने यहाँ पे कुछ नहीं बनाया हुआ है, ये है एच जोन। एच जोन के पास सेंटर में एक डार्क लाइन होती है जिसे हम कहते हैं एम लाइन। तो आपने क्या याद रखना है, ए बैंड में एच जोन होता है, एच जोन के अंदर भी क्या होता है, एक एम लाइन होती है। दूसरा हम करेंगे आई बैंड। आई बैंड को हमने क्या कहा है, light band. Light band present है और लाइट बैंड में एक लाइन प्रेजेंट होती है जिसे हम कहते हैं जेड लाइन। अब मैं आपको डायग्राम में बताती हूँ। जैसे जेड लाइन पहले आपने याद रखना, आई में कौन सी प्रेजेंट है, जेड लाइन जो डार्क है, और ए में कौन सी लाइन प्रेजेंट थी, एम लाइन। और जो जेड लाइन है उसका अनदर नेम क्या है, Krause membrane and Dubey line, ये आपने याद रखना है। अब दो जेड लाइन के बीच में जो पार्ट प्रेजेंट है उसे हम कहते हैं सार्कोमियर। अब आपको डायग्राम के थ्रू इजीली समझ में आ जाएगा। जैसे ये एक मायोफिब्रिल है, उसमें ये डार्क बैंड प्रेजेंट है, जैसे ए ए, ये पूरा कौन सा बैंड प्रेजेंट है, डार्क बैंड जिसे हमने ए बैंड का है। इसके बीच में ये वाला पोर्शन कौन सा है, एच जोन। ये कौन सा है, एच जोन। एच जोन के बीच में ये वाली लाइन क्या होगी, एम लाइन। तो ये तो हो गया एक डार्क बैंड। अब इसके बाद कौन सा बैंड प्रेजेंट होगा, लाइट। आपने लाइट बैंड बना दिया, लाइट बैंड को हमने क्या कहा है, आई बैंड। आई बैंड के बीच में एक लाइन प्रेजेंट होगी ऐसे, जिसने हम, जिसे हमने कहा है जेड लाइन। ऐसे ही दोबारा फिर ए बैंड शुरू हो जाएगा। ए बैंड शुरू कर दिया मैंने कि यहाँ पे ए है और एच जोन है, ये एम लाइन है। उसके बाद कौन सा आएगा, लाइट बैंड आएगा, मीन्स आई बैंड आएगा। दोबारा से उसके बीच में कौन सी लाइन प्रेजेंट होगी, जेड लाइन। अब ये दो जेड लाइन के बीच वाले पोर्शन को हम कहते हैं सार्कोमियर। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि दो जेड लाइन के बीच में वाले पोर्शन को कहते हैं सार्कोमियर। नेक्स्ट हम करेंगे सार्कोमियर। सार्कोमियर आगे फर्दर दो मायोफिलामेंट से बना है, thick myofilament and thin myofilament. Thick myofilament कौन से प्रोटीन से बना है, मायोसिन, एंड जो थिन मायो, मायोफिलामेंट है वो एक्टिन, ट्रोपोमायोसिन एंड ट्रोपोपोनिन से बना है। अब मैं आपको डायग्राम के थ्रू दोबारा से समझा देती हूँ बनाकर कि जैसे ये हमने क्या बनाए, ये डार्क बैंड बना दिया, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये फर्स्ट, ये हम डायग्राम बना रहे हैं। ये हो गए डार्क बैंड्स। अब मैंने आपको क्या बताया था, डार्क बैंड्स को हम क्या कहेंगे, ए बैंड भी कहते हैं। जैसे ये ए बैंड हो गया। ए बैंड में मैंने आपको बताया इस वाले पोर्शन को क्या कहेंगे हम, जेड जोन, और इस, इसके बीच में एक लाइंस प्रेजेंट होती हैं जिन्हें हमने क्या कहना है, एम लाइंस। और ऐसे ही सेम इधर हो गया। और इस वाले पोर्शन को क्या कहेंगे हम, I band. I band में क्या प्रेजेंट है, एक लाइन प्रेजेंट है या डार्क बैंड प्रेजेंट है, जिससे हमने क्या कहा है, जेड लाइन। ऐसे ही हम इधर बनाएंगे सेम टू सेम। ये सेकंड हमारी जेड लाइन आ गई, ये जेड लाइन, ये I band है और ये जेड लाइन है, ये वाली। अब दो जेड लाइन के बीच को हम क्या कहेंगे, सार्कोमियर। सार्कोमियर। अब हम मैंने बताया कि जो सार्कोमियर है आगे फर्दर दो मायोफिलामेंट से बना है, डार्क, ये वाली डार्क होगी और बीच में क्या प्रेजेंट होती है, लाइट या थिन मायोफिलामेंट से बनी है। ये थिन आपने बना देनी है, थिन मायोफिलामेंट्स। ये कौन सी मायोफिलामेंट्स होगी, थिन मायोफिलामेंट्स बनी है, ठीक। अब मैंने आपको बताया जो थिक मायोफिलामेंट है वो मायोसिन से बनी है। मायोसिन के बारे में हम पढ़ेंगे पहले, जैसे आपको लास्ट ईयर के जो क्वेश्चन पेपर 2017 में भी आया था Master Cadre के, मायोसिन के कैरेक्टरिस्टिक फीचर बता दिए थे, उसमें बताना था आप में इनमें से कौन सा कैरेक्टरिस्टिक फीचर मायोसिन का नहीं है। तो सबसे पहले जो मायोसिन है उसके पास सिक्स पॉलीपेप्टाइड चेन हो-, होती है, दो हैवी होंगी, फोर लाइट चेन होगी। अब जो दो हैवी होंगी वो आपस में रैप्ड होकर एक डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर बनाएगी, जैसे इस फिगर में दिखाया है कि ये देखो हैवी चेन है, हैवी चेन ने अपने आप को क्या किया है, double duplex, अ, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर में कन्वर्ट कर लिया है। इसके पास एक हेड होगा, दूसरा इसका टेल। हेड क्या होगा, जो राउंडेड पोर्शन है, टेल क्या होगा, एक एलोंगेटेड रॉड लाइक स्ट्रक्चर होगा। ये तो है मायोसिन की हैवी चेन के बारे में। अब जो मायोसिन, मायोसिन को हम ट्रिप्सिन के साथ या उसके साथ ये रिएक्ट करता है, जो ये जो ट्रिप्सिन प्रोटीन है उसको जो मायोसिन है वो आग-, उसको दो फर्दर फिलामेंट में हम कह सकते हैं डिवाइड कर देता है, या फ्रेगमेंट्स में डिवाइड कर देता है, जैसे H M M heavy meromyosin and light meromyosin. जो हैवी मीरोमायोसिन है उसके भी आगे दो पार्ट होते हैं, S one and S two. S one क्या होता है, ऊपर वाला पोर्शन, ये क्या है, जैसे इस डायग्राम में बता, बताती हूँ कि ये देखो एक हैवी या हम कहते हैं मायोसिन का स्ट्रक्चर है, हैवी चेन का। इसके पास हेड है और नीचे टेल। जब ये ट्रिप्सिन के साथ रिएक्ट करता है, जब हम इसके ट्रिप्सिन के साथ ये अटैच होता है, तब ये दो में डिवाइड हो जाता है, heavy meromyosin and light meromyosin. ये नीचे वाला पोर्शन क्या है, लाइट। इसका वैसे तो कोई काम नहीं है, मेन फंक्शन किसका है, हैवी मीरोमाइसिन है। हैवी मीरोमाइसिन के पास भी आगे दो पार्ट है, S one and S two. S one क्या हुआ, इसका जो हेड वाला पोर्शन है, नीचे जो इसका टेल वाला पोर्शन है वो कौन क्या है, एस टू। जो एस वन का ही मेन काम है, क्योंकि इसके पास क्या होता है, एटीपी एज, एटीपी एज एंजाइम है जो एटीपी की प्रोडक्शन करेगा। एटीपी की प्रोडक्शन ही हेल्प करती है मायोसिन को एक्टिन के साथ जोड़ने में, क्योंकि जब मायोसिन एक्टिन के साथ जुड़ेगा तो उसी टाइम ही मसल में कॉन्ट्रैक्शन होगी। तो आपने ये याद रखना है सबसे पहले कि जो हैवी चेन है मायोसिन की वो आगे फर्दर दो कैटेगरी में या दो फ्रेगमेंट में डिवाइड हो जाती है, जैसे S one and S two. S one के पास एटीपी एज होता है या मैग्नीशियम होता है जो हेल्प करता है मायोसिन के हेड को एक्टिन के साथ जोड़ने में। जो एस टू है उसके पास ये एटीपीएज और मैग्नीशियम एब्सेंट होगा और लाइट के पास भी एब्सेंट ही होगा। मेन क्या याद रखना है, H M M S one, जिसके पास एटीपी भी है, एटीपीएज भी है एंड मैग्नीशियम है, ताकि वो एक्टिन के साथ जुड़ सके। और ये भी याद रखना है जो मायोसिन है वो एक फिब्रस प्रोटीन है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे थिन मायोफिलामेंट। थिक के बारे में पढ़ लिया, मायोसिन के बारे में। थिन में क्या होता है, ये तीन प्रोटीन से बनी है, एक्टिन, ट्रोपोमायोसिन एंड ट्रोपोपोइनिन। जो एक्टिन है वो क्या है, एक्टिन एक ग्लोबिन प्रोटीन है। ग्लोबि ग्लोबिनिन प्रोटीन ये मतलब दो फॉर्म में एक्ट करेगा, जी फॉर्म में, एफ फॉर्म में। अब जी फॉर्म में क्या है, मीन्स ये एक सिंगल सिंगल की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, मॉलिक्यूल की फॉर्म में। जब ये एक डबल हेलिक्स या कंबाइन होकर एक स्ट्रक्चर बनाएगा उसे हम कहेंगे एफ एक्टिन। जी फॉर्म भी कन्वर्ट हो जाती है एफ एक्टिन में जब उसे मैग्नीशियम की प्रेजेंस के मतलब मैग्नीशियम की प्रेजेंस में हम उसको रिएक्ट करवाते हैं जी को, तो वो एफ में कन्वर्ट हो जाती है। उसके बाद हम करेंगे ट्रोपोमायोसिन, जो इसका सेकंड प्रोटीन है। ट्रोपोमायोसिन भी एक डबल हेलिक्स रॉड की तरह एक्ट है, इसका जो स्ट्रक्चर है डबल हेलिक्स है। ये एक फिब्रस मॉलिक्यूल है। एक्टिन क्या है, ग्लोबुलिन मॉलिक्यूल है, और जो ट्रोपोमायोसिन है वो एक फिब्रस मॉलिक्यूल है। और ये हमेशा किसके साथ अटैच रहेगा, एक्टिन के साथ। आपने याद रखना है किसके साथ अटैच रहता है, एक्टिन के साथ। इसका मेन फंक्शन क्या है, इसने एक्टिन की जो एक्टिव साइट है, जो एक्टिन की एक्टिव साइट उसको ब्लॉक कर देना है कि इसने ट्रोपोमायोसिन ने जैसे जैसे ये एफ फिलामेंट है, एफ एक्टिन है सॉरी, इसके साथ इसने जो ट्रोपोमायोसिन है इसने अटैच रहना है। जो समझ लो यहाँ पे इसकी एक्टिव साइट है, एक्टिव साइट का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे आके मायोसिन ने जुड़ना है, कि किसने जुड़ना है, मायोसिन आके जुड़ना है। अगर ये एक्टिव साइट ही ब्लॉक होगी, किसके द्वारा ब्लॉक कर, कौन करता है, ट्रोपोमायोसिन। अगर ट्रोपोमायोसिन ने इस एक्टिव साइट को ब्लॉक कर दिया तो मायोसिन यहाँ पे आके जुड़ेगा नहीं, अगर नहीं अटैच होगा तो वहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन नहीं होती है। तो यही यहाँ पे यही लिखा है, इन दी रेस्टिंग स्टेज पर जब वो रिलैक्स होती है हमारी मसल, उस टाइम जो ट्रोपोमायोसिन है उसने एक्टिव साइट को ब्लॉक करके रखा हुआ था। तो ये ब्लॉक करने का क्या रीजन है, क्योंकि इसने एक्टिन और मायोसिन की जो इनहिबिशन, इंट्रैक्शन है उसको क्या करना है, रोक के रखना है ताकि कॉन्ट्रैक्शन ना हो सके। नेक्स्ट है जो इसका प्रोटीन है that is troponin. Troponin तीन टाइप का है, troponin T, troponin I, troponin C. Troponin T का, का क्या काम है, इसने ट्रोपोमायोसिन के साथ अटैच रहना है। और ट्रोपोनिन आई का क्या काम है, इसने भी एक्टिन एंड मायोसिन की इंट्रैक्शन को रोकना है। अब ट्रोपोनिन सी का क्या काम है, इसका मेन काम है इसने कैल्शियम के साथ बाइंडिंग करके इनिशिएट करनी है कॉन्ट्रैक्शन। मीन्स जैसे ये ट्रोपोमायोसिन, ट्रोपोपोनिन तीन प्रेजेंट है यहाँ पे, जो ट्रोपोनिन सी है उसने क्या करना है, कैल्शियम के साथ क्या करना है, अटैच होकर एक स्ट्रक्चर बनाना है जिससे जो ट्रोपो मोइसिन है उसकी शेप को क्या कर देना है, ऑल्टर कर देना है, मीन्स शेप को चेंज कर देना है, जिसकी वजह से ट्रोपोमायोसिन क्या हो जाएगा, इस एक्टिव साइट से हट जाएगा और ये एक्टिव साइट को फ्री कर देगा ताकि ये मायोसिन एक्टिन के साथ जुड़ सके। मीन्स ट्रोपोपोनिन सी का क्या काम, काम है, कैल्शियम के साथ रिएक्ट करके ट्रोपोमायोसिन की शेप को चेंज करना है ताकि वो एक्टिव साइट से हटकर मायोसिन को वहां पे अटैच होने दे एक्टिन के साथ, ताकि कॉन्ट्रैक्शन हो सके। बस इतना सा ही प्रोसेस है। आपको ये क्वेश्चन भी आया था जी कैल्शियम का क्या काम है, जो लास्ट पेपर है, कैल्शियम का क्या काम था कि उसने ट्रोपोपोनिन के साथ अटैच होना है, अटैच होके उसने ट्रोपोमायोसिन की शेप को चेंज करना है ताकि वो एक्टिन के साथ जुड़ सके मायोसिन। नेक्स्ट आप देख सकते हो जैसे इसके मेन आगे फीचर है, पोटेशियम सबसे ज़्यादा मसल्स में अबंडेंट मटेरियल है, मिनरल है। वैसे तो कैल्शियम ज़रूरी होता है फॉर the contraction, लेकिन पोटेशियम सबसे ज़्यादा मसल में पाया जाता है। मसल ऑलवेज स्टोर करता है ग्लाइकोजन को। मसल के पास एक ऑक्सीजन कैरिंग पिगमेंट होता है जिसे हम कहते हैं मायोग्लोबिन। जैसे ब्लड में हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है वैसे ही मसल में मायोग्लोबिन प्रेजेंट होता है। जब कैल्शियम की प्रेजेंस में, मीन्स कैल्शियम की प्रेजेंस में ही और एटीपी की प्रेजेंस में ही एक्टिन और मायोसिन आपस में इंटरेक्ट करते हैं। मैंने आपको अभी बता दिया कि एक्टिन और मायोसिन आपस में कब इंटरेक्ट करेंगे, जब कैल्शियम आएगा। कैल्शियम और की प्रेजेंस में एक्टिन और मायोसिन रिएक्ट करके एक कंपोनेंट बनाते हैं, कंपाउंड बनाते हैं जिसे हम कहते हैं एक्टोमायोसिन। एक्टोमायोसिन ही कॉन्ट्रैक्ट करता है मसल में। तो अब आप एक फिगर में भी देख सकते हो, जैसे मैंने आपको अभी बताया था Structure of Skeleton Muscle के बारे में, तो आप इस डायग्राम के थ्रू में भी देख सकते हो। मैंने आपको बताना भूल गई कि जैसे ये था मसल फाइबर, मसल फाइबर में मैंने आपको बताया कि ये थिन सार्कोमियर प्रेजेंट है, सार्कोमियर भी आगे थिक और थिन मायोफिलामेंट में प्रेजेंट है या उसकी फॉर्म में प्रेजेंट होता है। जो जो सार्कोमियर है, ये वाला पोर्शन है सार्कोमियर, ये सारा जेड से जेड तक, इस पोर्शन में देखो आप देख सकते हो थिन भी मायोफिलामेंट प्रेजेंट है, जो लाइट कलर की लाइंस है, जो थिक है वो मायोसिन की है, जो थिन है वो एक्टिन, ट्रोपोमायोसिन एंड ट्रोपोपोइनिन तीनों से मिलकर बनी है, जो थिक है वो मायोसिन से मिलकर बनी है। तो ये सारा डायग्राम हम नेक्स्ट video में करेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे कि कैसे कॉन्ट्रैक्शन होती है। मेन तो आपने ये याद रख लिया पहले मेन मेन मटेरियल की क्या क्या कॉन्ट्रैक्शन के लिए चाहिए होता है। नेक्स्ट video में हम करेंगे मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन। अगर आपको आज की video पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताना। Thank you so much.